Welcome to DB studies. DB studies में आपका स्वागत है। फ्रेंड, आज है 24 जून और 24 जून से बनने वाले जितने भी Current affairs के क्वेश्चन हैं और उनसे रिलेटेड सभी इंपॉर्टेंट फैक्ट्स को मैं इस video में डिस्कस करूंगा। आप इस video का pdf download कर सकते हैं, मैंने pdf link description में दे रखा है। आप हमारे टेलीग्राम चैनल से डायरेक्टली जुड़ करके सभी pdf download कर सकते हैं। मैंने अपने टेलीग्राम चैनल का भी लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है। फ्रेंड, इस video के लास्ट में मैं आप सभी से एक क्वेश्चन पूछूंगा, उसका आंसर आप सभी हमें कमेंट बॉक्स में दें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का video. Who has introduced India's first virtual health care and hygiene expo 2020? India का पहला वर्चुअल हेल्थ केयर और हाइजीन एक्सपो किस, किसने इंट्रोड्यूस किया? तो फ्रेंड, इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन ए, मनसुख मांडविया। मनसुख मांडविया जो कि ministry, minister of state for shipping and chemical and fertiliser हैं, उन्होंने इंडिया का सबसे बड़ा, इंडिया लार्जेस्ट पहला virtual health care and hygiene expo 2020 introduce किया है। यह, यह health care and hygiene expo FICCI के द्वारा ऑर्गेनाइज किया जा रहा है। फिक्की का फुल फॉर्म है federation of Indian chambers of commerce and industries. FICCI की स्थापना 1927 में हुई थी। फिक्की का हेडक्वार्टर नई दिल्ली है और फिक्की के प्रेसिडेंट प्रेजेंट टाइम में संगीता रेड्डी हैं। फिक्की के सेक्रेटरी जनरल दिलीप मित्रा चिनॉय हैं और फिक्की के सीईओ पवन कुमार अग्रवाल हैं। Union minister of chemical and fertiliser DV Sadananda Gowda हैं। Next question, who has been appointed as the new chief of PRMIA? PRMIA के नए चीफ के रूप में किन्हें नियुक्त किया गया है? तो फ्रेंड, इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन सी, निराकर प्रधान। निराकर प्रधान को प्रीमिया के नए सीईओ के रूप में नियुक्त किया गया है। फ्रेंड, बात है पीआरएमआईए की, तो पीआरएमआईए का फुल फॉर्म क्या है? Professional risk managers international association. Professional risk manager international association, जिसके नए सीईओ निराकर प्रधान बने हैं। Professional risk manager international association की स्थापना 2002 में हुई थी और इसका हेडक्वार्टर विलिंगटन यूएस में है। Next question, which legend of W W E announces his retirement? W W E के किस लीजेंड ने अपना रिटायरमेंट अनाउंस किया है? तो फ्रेंड, अभी द अंडरटेकर ने अपना रिटायरमेंट अनाउंस किया है। इन्होंने आखिरी मैच रेसलर, रेसलमेनिया 36 में एजे स्टाइल्स के साथ लड़ा। इनका लास्ट मैच एजे स्टाइल्स के साथ था रेसलमेनिया 36 में। और अंडरटेकर का ओरिजिनल नाम मार्क कैलवे है, मार्क कैलवे है।
Next question, which organisation has partnered with Effort Plan to launch Swasthya card? Effort Plan के साथ मिलकर के लॉन्च स्वास्थ्य कार्ड लॉन्च किस ऑर्गेनाइजेशन ने किया है? तो फ्रेंड यस बैंक ने अभी एफर्ट प्लान के साथ मिलकर के एक कार्ड लॉन्च किया है, Swasthya card. Yes Bank Effort Plan के साथ मिलकर के एक वॉलेट भी लॉन्च कर रहे हैं, एफर्ट प्लान स्वास्थ्य, जो जिसमें कि क्यू आर स्कैन के क्यू आर स्कैन के द्वारा व्यापारी अपना भुगतान कर सकेंगे। अब स्वस्थ कार्ड लॉन्च क्यों किया गया है? स्वस्थ कार्ड उन परिवारों के लिए लॉन्च किया गया है जिन्हें प्रिवेंटिव केयर की आवश्यकता है। उनकी मदद के लिए एक चीप आधारित चीप आधारित card, debit card, digital wallet, saving loans और इंश्योरेंस की फैसिलिटी प्रोवाइड करेगा ये स्वस्थ कार्ड। यस बैंक, फ्रेंड बात हो रही है यस बैंक की, यस बैंक ने ये सारे काम किए। तो यस बैंक का हेडक्वार्टर मुंबई है। यस बैंक की स्थापना 2004 में हुई थी। यस बैंक के प्रेजेंट टाइम में MD and CEO Prashant Kumar हैं और यस बैंक का टैगलाइन जिससे क्वेश्चन पूछा जाता है बैंक के एग्जाम में अक्सर, वो है experience our expertise, experience our. Next question, UCO Bank has tied up with dash insurer to sell their product. UCO Bank ने कितने इंश्योरेंस के साथ साझेदारी किया है अपने प्रोडक्ट्स को बेचने के लिए? फ्रेंड अभी यूको बैंक ने चार इंश्योरेंस कंपनी के साथ साझेदारी की है अपने प्रोडक्ट्स को बेचने के लिए। वो चार कंपनियां हैं SBI life insurance company, Oriental insurance company, Religare insurance company, Star Health and Allied insurance company. UCO Bank का हेडक्वार्टर कोलकाता वेस्ट बंगाल है और प्रेजेंट टाइम में यूको बैंक के MD and CEO Atul Kumar Goyal हैं। Next question, which organisation get the patent for liquid cooling and heating garment? किस ऑर्गेनाइजेशन को liquid cooling and heating garments के लिए पेटेंट मिल गया है? फ्रेंड अभी इसरो को liquid cooling and heating garments के लिए पेटेंट मिला है। अब ये liquid cooling and heating garments है क्या? ये एक लाइट वेट का flight human flight human space flight suit है, जिसे जो कि गर्दन से लेकर के अंगूठे तक, पैर की अंगूठे तक पूरा कवर करेगा और यह गर्मी से एस्ट्रोनॉट्स को बचाएगा। यह एक इनर वेयर है के रूप में इस्तेमाल किया जाएगा और यह फ्लाइट सूट एस्ट्रोनॉट्स को एल सी एच जी के ऊपर पहनना पड़ेगा।
इससे गर्मी से बचा जा सकेगा। फ्रेंड, अब बात है इसरो ने किया है, तो इसरो की स्थापना 1969 में हुई है। इसरो का हेडक्वार्टर बेंगलुरु है और इसरो के डायरेक्टर के सिवान है। Next question, when will you United Nation Public Day celebrated? United Nation Public Day कब मनाया जाता है? हर साल 23 जून को यूनाइटेड नेशन पब्लिक डे मनाया जाता है। United Nation Public Day public services की योगदान, विकास और पब्लिक सर्विस की पब्लिक सर्विसेज की महत्वपूर्णता दर्शाने के लिए हर साल मनाया जाता है। यूनाइटेड नेशन का हेडक्वार्टर न्यूयॉर्क है। यूनाइटेड नेशन के का फाउंडेशन 24 अक्टूबर 1945 को हुआ था और प्रेजेंट टाइम में यूनाइटेड नेशन के सेक्रेटरी जनरल एंटोनियो गुटेरस हैं। Friend, United Nation Public Day के साथ साथ इस दिन वर्ल्ड ओलंपिक डे भी मनाते हैं। वर्ल्ड ओलंपिक डे भी मनाया जाता है। वर्ल्ड ओलंपिक डे खेलों के प्रति हमारे खेलों के प्रति जागरूकता बढ़ाने के लिए मनाया जाता है और वह इंटरनेशनल ओलंपिक कमेटी के प्रेसिडेंट थॉमस बैच हैं। इसी दिन इंटरनेशनल विडो डे भी मनाते हैं। इंटरनेशनल विडोज डे 23 जून को मनाया जाता है। फ्रेंड, तो याद रखें 23 जून को तीन इंपॉर्टेंट डे मनाए जाते हैं, United Nation Public Day, World Olympic Day और International Widows Day. Next question, recently Steve Bing passes away, he was a famous. हाल ही में स्टीव बिंग का निधन हो गया, वो कौन थे? स्टीव बिंग एक फेमस फिल्म प्रोड्यूसर थे। तो फ्रेंड, इसका करेक्ट आंसर है सी। इन्होंने एवरी ब्रेथ, गेट कार्टर जैसी महान गेट कार्टर जैसी फेमस मूवीज को प्रोड्यूस किया है। Which state government has launch the Nishtha Vidyut Mitra scheme? Nishtha Vidyut Mitra scheme किस गवर्नमेंट ने लॉन्च किया है? तो फ्रेंड, इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन सी, मध्य प्रदेश। मध्य प्रदेश सरकार ने निष्ठा विद्युत मित्र स्कीम लॉन्च किया गया है। फ्रेंड, अभी मध्य प्रदेश में बहुत सारी स्कीम्स आई थी। जीवन अमृत योजना या इम्यूनिटी बढ़ाने के लिए मध्य प्रदेश में आया था। नेक्स्ट, जीवन शक्ति योजना की शुरुआत मध्य प्रदेश ने की थी, जहां पर महिलाएं मास्क बना करके ग्यारह रुपये में बेचेंगी। टॉप पेरेंट्स ऐप स्टूडेंट्स के लिए लॉन्च किया गया था। संकल्प योजना बुजुर्गों की सहायता के लिए एक योजना लाई गई थी मध्य प्रदेश गवर्नमेंट के द्वारा, संकल्प योजना। यहाँ पर चरण पादुका पहल की भी शुरुआत की गई थी। एफआईआर आपके द्वार मध्य प्रदेश की पुलिस के द्वारा शुरू शुरू की गई थी। मध्य प्रदेश का कैपिटल भोपाल है।
मध्य प्रदेश के सीएम शिवराज सिंह चौहान हैं और प्रेजेंट टाइम में मध्य प्रदेश के गवर्नर लालजी टंडन हैं। मध्य प्रदेश में important national park Kanha national park, Bandhavgarh national park, Madhav national park, Sanjay national park, Panna national park, Satpura national park और पेंच नेशनल पार्क है। फ्रेंड, इतने सारे फैक्ट्स आपको मध्य प्रदेश से याद रखने हैं। Next question, who has inaugurated the virtual India pavilion at Cannes film market 2020? Virtual India pavilion Cannes film market 2020 किसने इनॉग्रेट किया? तो फ्रेंड, इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन बी प्रकाश जावड़ेकर। हमारे union minister of information and broadcasting Prakash Javadekar ने virtual India pavilion Cannes film market 2020 का इनॉग्रेशन किया है। और इस ई इनॉग्रेशन के दौरान प्रकाश जावड़ेकर ने इंटरनेशनल फिल्म फ्रेटर्निटीज को इंडिया में शूट करने के लिए आमंत्रित किया है और उन्होंने कहा है उन सभी चीज़ों को इंटरनेशनल मार्केट में सेल करें। हमारे इंडिया की तरफ से दो फिल्म को स्क्रीनिंग के लिए इस फेस्टिवल में भेजा गया है। वो दो फिल्म हैं, एक माई घाट क्राइम नंबर 103/200 यह मराठी मूवी है और दूसरी है हेलारो, यह गुजराती फिल्म है। तो फ्रेंड, ये थे हमारे आज के Current affairs से बनने वाले सभी क्वेश्चन। अब बारी है हमारे लास्ट video की आंसर की। लास्ट video में हमने आपसे पूछा था which country has launched Covid warn app. इसका बहुत सारे लोगों ने करेक्ट आंसर दिया है। आप इसी तरह हर क्वेश्चन का आंसर कमेंट में करते रहें, इससे हमें मोटिवेशन मिलती है। तो फ्रेंड, इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन सी जर्मनी। अब बारी है हमारे आज के क्वेश्चन की। हमारा आज का क्वेश्चन है which countries become twelfth largest US government secretary holder. US government secretary holder का बारहवां सबसे बड़ी कंट्री कौन बन गई है? तो फ्रेंड, इसका आंसर आप सभी हमें कमेंट बॉक्स में करें। अगर video आपको अच्छा लग रहा हो, हेल्पफुल लग रहा हो तो video को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन जरूर दबाएं। Thanks for watching.